Hi everyone, welcome to our YouTube channel Keep It Simple. आज के वीडियो में हम बात करेंगे Siemens India की, जिनको Indian रेलवे ने 1200 जो हाई हॉर्स पावर यानी कि 9000 हॉर्स पावर के जो electric locomotives यानी कि जो इंजन्स होते हैं ट्रेन के, वो बनाने का ऑर्डर दिया है। तो आज के वीडियो में हम इस टॉपिक को डिटेल में डिस्कस करेंगे और ये भी बात करेंगे कि क्या करंट प्राइस पे आपको Siemens India का शेयर लेना चाहिए या नहीं। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कीजिए। तो सबसे पहले अगर बात की जाए कि भाई ये Siemens India करती क्या है, तो Siemens India जो जर्मनी की एक फेमस कंपनी है Siemens, उनकी भारत में लिस्टेड कंपनी है। ये इन, infrastructure और एनर्जी सॉल्यूशन प्रोवाइड करती है, यानी कि इंडस्ट्रियल जो Manufacturing होती है वो करती है। इसके अलावा ये automation और सॉफ्टवेयर का काम करते हैं industry के लिए और मेडिकल diagnosis में लीडर हैं। इसके अलावा ये business to business financial solution, rail automation, wind power solution, ये सभी प्रोवाइड करते हैं। और अगर India की बात की जाए तो India के ये लंबे समय से पार्टनर रहे हैं। 1867 में इन्होंने पहली बार इंडो जो यूरोपियन telegraph लाइन है उसको सेटअप किया था India में। उसके बाद से लेकर के लगातार आप देख सकते हैं ये India के साथ कनेक्ट रहे हैं। 2015 में ये जो Smart Cities project है उसको भी स्पीयर हेड कर रहे हैं। और अब अगर बात की जाए लेटेस्ट डेवलपमेंट की, तो Indian Railways ने Siemens India को एक लेटर ऑफ अवार्ड इशू किया है और इसके अंतर्गत जो Siemens India है वो 1200 जो 9000 हॉर्स पावर के इलेक्ट्रिक जो फ्रेट लोकोमोटिव यानी कि जो ट्रेन के इंजन होते हैं वो मैन्युफैक्चर करेंगे, साथ-साथ में उनको मेंटेन करेंगे। ओवरऑल इस कॉन्ट्रैक्ट की वैल्यू बताई जा रही है कि लगभग 26,000 crore रुपए होगी, जिसमें कि taxes और जो प्राइस variation आएंगे वो शामिल नहीं है। तो लगभग 3.2 Billion यूएस डॉलर का ये प्रोजेक्ट होगा। और ये जो रेलवे फैक्ट्री है दाहोद में Siemens India की, वहां पे इनको मैन्युफैक्चर किया जाएगा। तो ये 1200 हाई हॉर्स पावर यानी कि 9000 हाई हॉर्स पावर के इलेक्ट्रिक जो ट्रेन इंजन होते हैं उनको अगले 11 साल में मैन्युफैक्चर करेंगे। इसके अलावा ये 35 साल तक उनको मेंटेन भी करेंगे। और इसमें जो अग्रीमेंट है, फॉर्मल अग्रीमेंट, ऐसा बताया जा रहा है Indian रेलवे के द्वारा कि अगले 30 दिनों के अंदर, अभी इनको जैसे लेटर ऑफ अवार्ड मिला है, लेकिन फॉर्मल एग्रीमेंट Siemens India के साथ अगले 30 दिनों में साइन कर लिया जाएगा। और इसमें जो प्रोटोटाइप यानी जो इनिशियल डिजाइन होगा ट्रेन इंजन लोकोमोटिव का, उसको अगले 2 साल में Siemens India डिलीवर करेगा। और दाहोद जो यूनिट है गुजरात में इनकी, उसको फुल्ली कंस्ट्रक्ट किया जाएगा ताकि यहाँ पे जो ये locomotives हैं उनको अगले 2 साल में इसका जो प्रोटोटाइप है वो बनाया जाए और उसके बाद 11 सालों के अंदर ये 1200 जो सिमिलर इंजन होंगे, जब प्रोटोटाइप को प्रूव कर दिया जाएगा तो 1200 ये सिमिलर इंजन्स अगले 11 साल में Indian रेलवे के लिए बनाएंगे।
और Siemens जो है वो एज ए टेक्नोलॉजी पार्टनर काम करेगा और जो मेंटेनेंस के लिए इनको जैसे कि दाहोद गुजरात में तो मैन्युफैक्चर किया जाएगा, उसके बाद जो मेंटेनेंस है वो इनकी विशाखापट्टनम, रायपुर, खड़गपुर और पुणे में की जाएगी अगले 35 साल तक और इसमें जो रेलवे की मैन पावर है उसको भी यूटिलाइज किया जाएगा। इसके अलावा दाहोद के लिए बहुत ही अच्छी न्यूज़ है, गुजरात के लिए काफी अच्छी न्यूज़ आ रही है, तो उसमें ये एक और न्यूज़ ऐड होती है क्योंकि इस रीजन में ये एम्प्लॉयमेंट जनरेट करेगा क्योंकि काफी सारे एम्प्लॉइज हायर किए जाएंगे इस प्रोजेक्ट के लिए। और ये जो लोकोमोटिव है यानी कि जो ट्रेन इंजन है, ये प्राइमरली जो वेस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर है जो कि यूपी से लेकर के नवी मुंबई तक डेवलप किया गया है, उसमें ये प्राइमरली यूज किए जाएंगे। और इससे ओवरऑल जो आज की डेट में जब आप मालगाड़ी की बात करते होंगे तो इस इस जो कॉरिडोर है उसमें 20 से 25 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ये मालगाड़ियां चलती हैं। जो ये जो नए इंजन है ये इसकी स्पीड को 50 से 60 किलोमीटर तक बढ़ा देंगे। और अब अगर बात की जाए कि भाई क्या करंट प्राइस पे हमें Siemens India का शेयर लेना चाहिए या नहीं, तो सबसे पहले अगर हम इसकी पास्ट परफॉर्मेंस देखें तो तीन साल में इन्होंने 82% की रिटर्न दी है, पिछले एक साल में 15% की रिटर्न। हालांकि कंपनी कोई खास डिविडेंड नहीं देती तो कैपिटल एप्रिसिएशन इसके लिए इंपॉर्टेंट है। पिछले तीन महीनों से इनका शेयर कोई खास नहीं चला है, दो परसेंट की नेगेटिव रिटर्न है। हालांकि लेटेस्ट जो ब्रोकरेज हाउस की रिपोर्ट के हिसाब से इसका टारगेट छत्तीस सौ तीस रुपए दिया गया है। पिछले महीने जो कुछ रिपोर्ट आई थी उसके हिसाब से ये इकतीस सौ से बत्तीस सौ तैंतीस सौ के आसपास था। और Ticker Tape के प्रेडिक्टिव एनालिसिस के हिसाब से इसका जो एवरेज टारगेट प्राइस है वो इकतीस सौ पैंतीस है, हायर साइड पे छत्तीस सौ साठ और लोअर साइड पे अठारह सौ साठ। एक लाख करोड़ रुपए का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। पीईपीबी रेशो थोड़ी ऑन द हायर साइड लगती है मुझे। एल एंड टी यानी कि लार्सन एंड टूब्रो ज्यादा अच्छी लगती है, हालांकि वो इनके डायरेक्ट कॉम्पिटिटर नहीं है, इनसे काफी बड़े हैं India में, लेकिन फिर भी मुझे लगता है कि अगर आपको infrastructure स्पेस में इन्वेस्ट करना है तो एल एंड टी ज्यादा ऑप्शन, ज्यादा अच्छी ऑप्शन मुझे लगती है। बाकी अगर आप डाइवर्सिफाई करना चाहते हैं तो Siemens India को भी कंसीडर किया जा सकता है। आई, आई बिलीव कि आज की न्यूज के बेसिस पे इनका शेयर पॉजिटिव चलना चाहिए। और अगर हम इसकी वैसे देखें तो डेट फ्री कंपनी है, प्रॉफिटेबल कंपनी है, इनकी जो पेरेंट है Siemens जो जर्मन कंपनी है वो काफी बड़ी कंपनी है, तो ओवरऑल एक अच्छी कंपनी है, लेकिन मेरी पर्सनल ओपिनियन में थोड़ा सा इसका वैल्यूएशन मुझे ज्यादा लगता है, मुझे एल एंड टी ज्यादा अट्रैक्टिव लगता है। हालांकि वीडियो क्लोज करने से पहले मैं हमेशा की तरह डिस्क्लेमर दूंगा कि जो भी व्यूज हैं वो मेरे पर्सनल हैं। अगर आप कोई भी इन्वेस्टमेंट डिसीजन लेना चाहते हैं तो अपनी फर्दर रिसर्च के बेसिस पे ही लीजिए। Thanks so much for watching the video and God bless you all.